नमस्कार दोस्तों, मैं हूँ अर्पित और एक बार फिर से आपका स्वागत है। लोकसभा चुनाव अब बिल्कुल सर पर हैं और ऐसे में सभी पार्टियाँ अपनी अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगी हुई हैं। समाजवादी पार्टी ने अभी तक अपने 30 प्रत्याशियों को मैदान में उतार दिया है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इक्यावन लोकसभा प्रत्याशियों की लिस्ट उत्तर प्रदेश में जारी हो चुकी है। लेकिन जब से ये लिस्ट जारी हुई है तब से न केवल भाजपा समर्थकों में बल्कि उनके कार्यकर्ताओं में भी निराशा छाई हुई है। इसके पीछे वजह यह है कि ऐसी उम्मीद की जा रही थी कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी एंटी इनकम्बेंसी से बचने के लिए बहुत बड़ी संख्या में अपने लोकसभा के जो वर्तमान सांसद हैं उनके टिकट काटने जा रहे हैं, लेकिन संभवतः विद्रोह के डर से या फिर भीतरघात के डर से ऐसा प्रधानमंत्री नहीं कर पाए और ज़्यादातर अपने कैंडिडेटों को उतार दिया है। उन्हीं जो पिछली बार भी थे, यानी लोकसभा प्रत्याशी थे, उन्हें ही फिर से उतारा गया है, सांसदों को फिर से उतारा गया है। क्योंकि भाजपा की केंद्र में सरकार है पिछले दस साल से, उत्तर प्रदेश में भी लगातार दूसरी बार जो इनकी सरकार चल रही है, इसलिए एंटी इनकम्बेंसी बहुत ज़्यादा है और चेहरे भी ना बदलने पे भाजपा को बुरी तरह से इसका सामना करना पड़ेगा। ये बात अच्छी तरह से कार्यकर्ता जानते हैं कि ज़मीन पर किस तरह से इन सांसदों के विरोध में हवा चल रही है, इसीलिए वो निराश हैं और इसका असर अब आम भाजपा समर्थकों पर भी दिखने लगा है। तो हम आज उन सीटों की बात करेंगे जहां पर समाजवादी पार्टी जीतने जा रही है, क्योंकि अभी इंडिया टीवी का एक सर्वे आया जिसमें बता रहे हैं कि सिर्फ दो सीटें जीतेगी इंडिया गठबंधन उत्तर प्रदेश में और अठहत्तर पर भारतीय जनता पार्टी या एनडीए की जीत होगी। पता नहीं ये लोग ऐसे सर्वे कर कहां से लेते हैं कि इंडिया गठबंधन को केवल दो सीट दी। आज मैं आपको ऐसे 26 प्रत्याशियों के नाम बताऊंगा जो कि यहां जीतने जा रहे हैं। तो शुरुआत कर रहे हैं एटा से। एटा में समाजवादी पार्टी ने देवेश शाक्य को मैदान में उतारा है, तो वहीं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से राजवीर सिंह राजू मैदान में हैं, जो कि वर्तमान सांसद हैं। इनका टिकट उम्मीद थी कि कट जाएगा, लेकिन नहीं कटा। दूसरी तरफ देवेश शाक्य जो हैं वो पीडीए का नारा लेके आगे चल रहे हैं। इनके पास पिछड़े दलित और अल्पसंख्यकों के अच्छी संख्या में वोट मौजूद हैं और इसमें वो वोट भी जुड़ जाएंगे जो कि राजवीर सिंह राजू, जो कि वर्तमान सांसद हैं, उनसे नाराज़ हैं या उनके कामकाज से खुश नहीं हैं। तो यहाँ पर देवेश शाक्य निश्चित रूप से बढ़त बनाए हुए हैं। अगली सीट है खीरी, जहां पर उत्कर्ष वर्मा को उतारा है समाजवादी पार्टी ने और भारतीय जनता पार्टी की तरफ से अजय मिश्र टेनी आए हैं मैदान में।
ये अजय मिश्र टेनी वही हैं जिनके सुपुत्र ने अपनी थार चढ़ा दी थी किसानों के ऊपर, कई लोगों की मृत्यु हो गई थी और किसान तो इनको जब से टिकट मिला है तब से बहुत नाराज़ हैं, बहुत निराश हैं, बल्कि वो कह रहे हैं कि आने वाले समय में, आने वाले चुनाव में जो है भाजपा को इसका सबक सिखाया जाएगा, खामियाजा भुगतना होगा। तो इनका टिकट तो कटना बिल्कुल तय माना जा रहा था, लेकिन भाजपा ने अजय मिश्र टेनी का टिकट भी नहीं काटा, जबकि इनके साथ इतना बड़ा कांड जुड़ा हुआ था। तो ये दूसरी सीट है जहां पर समाजवादी पार्टी बढ़त बनाई हुई है, जीत रही है। तीसरी सीट है धौरहरा। धौरहरा से आनंद भदौरिया को उतारा हुआ है समाजवादी पार्टी ने, जबकि रेखा वर्मा जो कि वर्तमान एमपी हैं, वर्तमान सांसद हैं, भारतीय जनता पार्टी की तरफ से इनका टिकट भी नहीं कटा और यहाँ पर भी आनंद भदौरिया जो हैं वो बढ़त बनाए हुए हैं, इनके जीतने की संभावना अधिक है। अगली सीट है उन्नाव। ये लोग कहेंगे कि भाई बहुत तगड़ा मुकाबला है, ये वाकई में तगड़ा मुकाबला है। उन्नाव में अन्नू टंडन को उतारा है समाजवादी पार्टी ने, जो कि पूर्व सांसद भी रह चुकी हैं। तो वहीं भारतीय जनता पार्टी ने साक्षी महाराज को उतारा है, जो कि पिछले दो बार से सांसद हैं और अपनी जीत की हैट्रिक मारना चाहते हैं। लेकिन ऐसा कहा जा रहा था कि साक्षी महाराज का टिकट कटेगा, इसलिए कटेगा क्योंकि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की ये समय-समय पर आलोचना कर देते हैं, प्रधानमंत्री इन्हें पसंद नहीं करते। लेकिन इनका टिकट काटा नहीं गया। इसका मतलब है कि प्रधानमंत्री किसी भी कीमत पे अधिक से अधिक सीटें यहाँ जीतना चाहते हैं। यही वजह है कि साक्षी महाराज को टिकट दिया गया है, अदरवाइज प्रधानमंत्री इन्हें पसंद नहीं करते हैं। ये बात बिल्कुल सच है। यहाँ कांटे की टक्कर है, 50-50 का मुकाबला है, क्योंकि अन्नू टंडन भी एक बहुत मजबूत प्रत्याशी हैं, अंबानी परिवार से आती हैं, उससे इनके नाते हैं, जुड़ी हुई हैं और पूरा परिवार इनके समर्थन में है, बहुत सारा इन्वेस्टमेंट लेकर आती हैं अपने क्षेत्र में, एक ईमानदार नेता हैं। तो यहाँ पर लेकिन 50-50 की फाइट है, बहुत कांटे का मुकाबला देखने को मिलेगा। इसी तरह लखनऊ में समाजवादी पार्टी ने वर्तमान विधायक यहाँ के रविदास मल्होत्रा को मैदान में उतारा है, जबकि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से राजनाथ सिंह वर्तमान रक्षा मंत्री हैं और पिछले चुनाव में राजनाथ सिंह ने बहुत ही ज़बरदस्त जो है बढ़त ली थी चुनाव में, जबकि रविदास मल्होत्रा जो हैं उन्होंने अपने क्षेत्र में बहुत काम किया है, बहुत ज़्यादा काम किया है विधायक रहते हुए और यही वजह है कि अब यहाँ पर भी कांटे का मुकाबला है, 50-50 की लड़ाई है। इसके पीछे एक वजह यह भी है कि देखो जो जनता होती है उसमें कुछ लोग चाहते हैं कि काम हो, कुछ लोग चाहते हैं कि बस होता रहे, कुछ भी नाम हो, तो जो लोग मोदी जी के नाम पर वोट दे देंगे, राजनाथ सिंह के नाम पर वोट दे देंगे, वो दे देंगे भाजपा को, लेकिन जो काम के हिसाब से जाएँगे तो वो रविदास मल्होत्रा को ही चुनेंगे। लेकिन यहाँ पर 50-50 का मुकाबला है, मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि यहाँ पर समाजवादी पार्टी जीत जाएगी। अगली सीट है फर्रुखाबाद की सीट। फर्रुखाबाद में नवल किशोर शाक्य, नवल किशोर शाक्य उतरे हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से। मुकेश राजपूत हैं वर्तमान सांसद भारतीय जनता पार्टी की तरफ से। और यहाँ पे निश्चित रूप से नवल किशोर शाक्य को बढ़त है, क्योंकि मुकेश राजपूत के खिलाफ एंटी इनकम्बेंसी काम कर रही है, जबकि नवल किशोर शाक्य के पक्ष में पीडीए का नारा काम कर रहा है। एक पढ़े लिखे काबिल व्यक्ति हैं डॉक्टर नवल किशोर शाक्य, बहुत अच्छे सर्जन हैं। अगली सीट है अकबरपुर। अच्छा, आप में से आप लोग इस सीट में जहां से के भी बारे में आपको जानकारी हो, आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं कि मेरा आकलन कितना सही है, या फिर अगर आपको गलत लगे तो भी ज़रूर बताइएगा कि गलत है। तो अकबरपुर से राजा रामपाल को उतारा है समाजवादी पार्टी ने, जबकि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से देवेंद्र सिंह भोला वर्तमान सांसद हैं, इनका टिकट भी नहीं कट पाया और इन्हें भी एंटी इनकम्बेंसी का सामना करना पड़ेगा। और यहाँ पर राजा रामपाल बढ़त बनाए हुए हैं, ये चुनाव जीत सकते हैं। अगली सीट है बांदा। बांदा से शिव शंकर सिंह पटेल चुनाव लड़ रहे हैं, जबकि भारतीय जनता पार्टी की तरफ से आर के सिंह पटेल चुनाव लड़ रहे हैं। और यहाँ पर दो पटेलों के बीच में एक बहुत ही तगड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा, जिसमें शिव शंकर सिंह पटेल बढ़त पर हैं। फैजाबाद से अवधेश प्रसाद जबरदस्त प्रत्याशी हैं, कई बार के विधायक हैं लगातार काफ़ी लंबे समय से, जबकि लल्लू सिंह को भारतीय जनता पार्टी ने उतारा है, जो कि वर्तमान सांसद हैं। और यही वजह है कि ऐसा माना जा रहा है कि ये सीट जो है वो पूरे भारतीय जनता पार्टी का जो पूरा प्रचार का सिस्टम है उसे बदल कर रख देगी। जब खुद अयोध्या फैजाबाद में ही भाजपा जब हार जाएगी तो फिर बाकी सीटों पर क्या होगा ये देखने लायक होगा। ये एक राष्ट्रीय खबर होने जा रही है। यहाँ पर अवधेश प्रसाद आगे चल रहे हैं। अगली सीट है अंबेडकर नगर, जहां पर लालजी वर्मा 100% ये सीट जीतने जा रहे हैं। रितेश पांडे जो हैं ये यहाँ पर हार जाएंगे। इसके पीछे वजह यह है कि रितेश पांडे वर्तमान में सांसद तो हैं, लेकिन ये एक दल बदलू नेता हैं। ये बसपा में रहे हैं, सपा में रहे हैं, भाजपा में रहे हैं, हर तरफ घूमते टहलते रहे हैं और जनता इन्हें पसंद नहीं करती, ये चुनाव हारने जा रहे हैं। वहीं अगली सीट है बस्ती, जहां पर राम प्रसाद चौधरी समाजवादी पार्टी की तरफ से हैं और हरीश द्विवेदी जो है वर्तमान सांसद भारतीय जनता पार्टी के हैं, इनका भी टिकट नहीं कटा है। यहाँ पर राम प्रसाद चौधरी को बढ़त मिली हुई है।
गोरखपुर से काजल निषाद, जी हाँ काजल निषाद समाजवादी पार्टी की कैंडिडेट हैं और वो लगातार कड़ी टक्कर दे रही हैं रवि किशन को, बल्कि थोड़ी बढ़त है इनकी। इसके पीछे वजह यह है कि यहाँ पर निषादों की पाँच लाख की आबादी है, जो भारतीय जनता पार्टी के पक्ष में भी वोट कर देती थी, लेकिन इस बार समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी ने जब से पीडीए का नारा दिया है, तब से यहाँ पासा पलटता हुआ दिखाई दे रहा है और काजल निषाद फिलहाल रवि किशन से आगे चल रही हैं। अगली सीट है मुजफ्फरनगर, जहाँ पर हरेंद्र मलिक प्रत्याशी हैं समाजवादी पार्टी के और संजीव बालियान वर्तमान सांसद हैं भारतीय जनता पार्टी के मुकाबले में, लेकिन यहाँ पर हरेंद्र मलिक आगे चल रहे हैं। आंवला से नीरज मौर्य समाजवादी पार्टी की तरफ से और भाजपा की तरफ से धर्मेंद्र कश्यप मैदान में है और यहाँ पर 50-50 का मुकाबला है। ऐसा नहीं कि मैं आपको हर सीट पे गोदी मीडिया की तरह समाजवादी पार्टी को जिता दूंगा 70-75, ऐसा नहीं है, जो बात सच है वो सच है। तो यहाँ पर नीरज मौर्य 50-50 की फाइट में है, जीत भी सकते हैं हार भी सकते हैं। शाहजहांपुर में यहाँ पर समाजवादी पार्टी की तरफ से राजेश कश्यप और अरुण सागर हैं भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, यहाँ पर भी एक कड़ा मुकाबला देखने को मिलेगा। हरदोई से उषा वर्मा समाजवादी पार्टी की तरफ से हैं, जो बढ़त बनाई हुई हैं भारतीय जनता पार्टी के जयप्रकाश रावत के ऊपर। मोहनलालगंज से आर के चौधरी हैं, जिनका मुकाबला भाजपा के कौशल किशोर से है, जो कि वर्तमान सांसद हैं, लेकिन यहाँ पर आर के चौधरी का पलड़ा भारी है। प्रतापगढ़ से एसपी सिंह पटेल हैं, जो कि आपने सुना होगा लखनऊ में एक बहुत फेमस जो है फ्रेंचाइज है स्कूल की, सिटी मॉन्टेसरी स्कूल, तो ये इन्हीं का है, एसपी सिंह पटेल का है। और यहाँ पर इनके मुकाबले में है वर्तमान सांसद संगम लाल गुप्ता भारतीय जनता पार्टी की तरफ से, और यहाँ पर एसपी सिंह पटेल को थोड़ी बढ़त मिली है। उसके पीछे वजह यह है कि संगम लाल गुप्ता जो हैं ये वर्तमान सांसद हैं और सांसद से जो है थोड़ा एंटी इनकम्बेंसी हो ही जाती है, क्योंकि केंद्र में प्रदेश में सांसद सब आपके हैं, तो कहीं ना कहीं तो उसका असर जाएगा ही। इतने बड़े क्षेत्र में इतने लोगों को खुश करना संभव नहीं होता है। अगली सीट है गोंडा, जहां से श्रेया वर्मा जो है चुनाव लड़ रही हैं, नवासी हैं बेनी वर्मा की, और इनका मुकाबला है भारतीय जनता पार्टी के कीर्तिवर्धन सिंह से, जो कि वर्तमान सांसद हैं। श्रेया वर्मा के बारे में मैंने एक अलग से वीडियो भी पहले आपके लिए बनाया हुआ है और यहाँ पर श्रेया वर्मा निश्चित रूप से बढ़त में है। एक और सीट है गाजीपुर, जहाँ से अफजाल अंसारी चुनाव लड़ने जा रहे हैं समाजवादी पार्टी की तरफ से, वर्तमान सांसद हैं। तो वहीं अभी भाजपा की तरफ से कैंडिडेट इसलिए नहीं फाइनल हो पाया है कि यहाँ एनडीए गठबंधन में ही सिर्फ उठावल मची है। यहाँ पर ओपी राजभर, ओम प्रकाश राजभर और निषाद जी की पार्टी है संजय निषाद। इसके अलावा भारतीय जनता पार्टी के वरिष्ठ नेता हैं मनोज सिन्हा, जो अपने बेटे अनुभव सिन्हा के लिए सीट चाहते हैं। ये सभी लोग आपस में ही झगड़ रहे हैं, तो जब इनका फाइनल हो जाएगा कि कौन लड़ेगा तो उसे अफजाल अंसारी हरा देंगे।
अगली सीट है चंदौली। चंदौली से वीरेंद्र सिंह समाजवादी पार्टी की तरफ से हैं, महेंद्र नाथ पांडे भाजपा की तरफ से हैं और यहाँ पर वीरेंद्र सिंह को बढ़त है। एक और हाई प्रोफाइल सीट है कैराना, जहाँ से समाजवादी पार्टी ने इकरा हसन को उतारा है, जो कि एक बहुत ही मजबूत कैंडिडेट हैं और ये चुनाव जीतने जा रही हैं। भारतीय जनता पार्टी ने वर्तमान सांसद प्रदीप कुमार को ही यहाँ मैदान में उतारा है, जो कि इस चुनाव में निश्चित रूप से हार जाएंगे। आप जो है कमेंट सेक्शन में बताइए मैं सही कह रहा हूँ कि नहीं। अगली सीट है बरेली, जहां से समाजवादी पार्टी ने प्रवीण ऐरन को उतारा है। भाजपा की तरफ से अभी कोई प्रत्याशी नहीं उतरा है। प्रवीण ऐरन आगे ही हैं, अब देखिए कौन आता है मैदान में। हमीरपुर से राजेंद्र सिंह राजपूत बढ़त बनाए हुए हैं भारतीय जनता पार्टी के पुष्पेंद्र चंदेल पर, लेकिन यहाँ टफ फाइट है, मैं ये नहीं कहूँगा बिल्कुल ये जीतने जा रहे हैं, यहाँ पर कुछ भी रिजल्ट आ सकता है। लेकिन अगली सीट है आजमगढ़ से, जहां धर्मेंद्र यादव आ रहे हैं मैदान में और ये निश्चित रूप से जीतने जा रहे हैं और ये हराएंगे बहुत ही बड़बोले निरहुआ जी को, जो कि भोजपुरी स्टार हैं और आपने हो सकता है इनकी फिल्में गीत वगैरह ज़रूर सुने होंगे। ये बहुत बड़ी बड़ी बातें करते हैं, लेकिन ये चुनाव ये बुरी तरह से हारने जा रहे हैं। इसके अलावा एक और सीट है जिस पर अभी कैंडिडेट का नाम नहीं डिक्लेयर है, यह है संभल की, क्योंकि यहाँ से शफीकुर रहमान बर्क जो प्रत्याशी घोषित थे उनकी दुर्भाग्यवश मृत्यु हो गई है और अब जियाउर रहमान बर्क जो कि इनके पोते हैं वो चुनाव लड़ेंगे और इनका मुकाबला है परमेश्वर लाल सैनी से, और परमेश्वर लाल सैनी ये चुनाव हारने जा रहे हैं। इसके पीछे न केवल जियाउर रहमान बर्क की अच्छी छवि है, बल्कि सहानुभूति की लहर भी इनके साथ रहेगी। तो आज के लिए बस इतना ही। आप मुझे बताइए कि इस लिस्ट के बारे में आपका क्या विचार है। धन्यवाद।